Polarization of light क्या चीज़ होती है पोलराइजेशन? देखो, कोई भी लाइट का सोर्स हो, जैसे कोई भी रैंडम सोर्स ले लो, एक लाइट का बल्ब है जैसे यहाँ पे, तो ये जो लाइट का बल्ब है, ये जो लाइट एमिट करेगा ये चारों तरफ एमिट कर रहा होगा। जैसे ये कोई लाइट का बल्ब है, इससे जो लाइट एमिट होगी वो इधर भी एमिट होगी, इधर भी एमिट होगी, इधर भी एमिट हो रही होगी। इस तरीके से जितनी भी डायरेक्शंस पॉसिबल है हर डायरेक्शन में ये लाइट का सोर्स लाइट को एमिट कर रहा होगा, चारों तरफ लाइट एमिट हो रही है। ये तो इस बोर्ड वाले प्लेन में मैंने ड्रॉ किया है, बाकी इसके अलावा भी सामने की तरफ, नीचे की तरफ, जितनी भी डायरेक्शन पॉसिबल है हर डायरेक्शन में लाइट एमिट हो रही होगी। तो इस वाली लाइट को हम बोलते हैं अनपोलराइज्ड लाइट। क्या बोलते हैं इसको? अनपोलराइज्ड। अनपोलराइज्ड का मतलब है ऐसी लाइट जो ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस में एमिट हो रही है, उसी का नाम क्या होता है? अनपोलराइज्ड लाइट होता है। लेकिन अगर आप किसी भी तरीके से लाइट को एक प्लेन में अरेंज कर पाओ तो उसको हम बोलेंगे पोलराइज्ड लाइट। ऐसी लाइट जो एक ही प्लेन में जा रही है, जैसे इस बोर्ड वाले प्लेन में जा रही है बस, तो उसको बोल देंगे पोलराइज्ड लाइट। तो कोई भी लाइट का सोर्स हो वो कौन सी लाइट को एमिट करता है? अनपोलराइज्ड। अनपोलराइज्ड का मतलब है ऐसी लाइट जो ऑल पॉसिबल डायरेक्शन में है, उसको हम अनपोलराइज्ड लाइट बोलेंगे। इसको ड्रॉ करने का तरीका ये होता है, जैसे मान लो कि ये कोई पॉइंट है, ये कोई लाइट का सोर्स है, उससे बाहर की तरफ, बोर्ड के परपेंडिकुलर बाहर की तरफ लाइट आ रही है, तो ये वर्टिकल वेव की फॉर्म में भी आ सकती है, हॉरिजॉन्टल वेव की फॉर्म में भी आ सकती है, ऐसा भी आ सकती है। आपकी तरफ जब लाइट आएगी तो ये कोई भी प्लेन में आ सकती है, ऐसे भी आ सकती है, ऐसे भी आ सकती है। लाइट तो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है ना, तो ऐसे कोई भी प्लेन में आ सकती है। तो इसको ड्रॉ करने का तरीका ये होता है कि आप इस पॉइंट के ऊपर ऐसे जितने भी डायरेक्शंस पॉसिबल हैं उन डायरेक्शंस में एरो के सिंबल लगा दो इस तरीके से, तो ये अनपोलराइज्ड लाइट को रिप्रेजेंट करेगा। ये जो लाइट है ये बोर्ड के परपेंडिकुलर बाहर की तरफ आ रही है, और क्योंकि ये वर्टिकल प्लेन में भी है, हॉरिजॉन्टल प्लेन में भी है, इस वाले प्लेन में भी है, इस वाले प्लेन में भी है, और बीच में भी अगर आप ड्रॉ करोगे तो उन प्लेन्स के अंदर भी ये लाइट वेव आ रही होंगी आपकी तरफ, इसलिए इसको क्या बोला हमने? अनपोलराइज्ड लाइट बोला। ठीक है, इसको थोड़ा सिंपल करके ड्रॉ करने का तरीका ये होता है कि ये वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल प्लेन में जो लाइट है इसको छोड़ के बाकी अलग-अलग प्लेन में जो लाइट है इसके कंपोनेंट्स कर लो। जैसे मान लो कि ये कोई लाइट वेव है जो इस तरीके से बोर्ड के परपेंडिकुलर आ रही होगी, तो इसके दो कंपोनेंट कर लो, एक तो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। इसी तरीके से इसके कंपोनेंट कर दो, एक तो वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल। तो सारे के सारे जो कंपोनेंट्स है वो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इस तरीके से डिवाइड कर लिए जाएंगे। तो ये भी किसका एग्जाम्पल है? अनपोलराइज्ड लाइट का ही दूसरा एग्जाम्पल। अनपोलराइज्ड का मतलब तो ये होता है कि कोई भी लाइट का सोर्स है उससे चारों तरफ लाइट एमिट होनी चाहिए, तो उसको तो क्या बोलते हैं? अनपोलराइज्ड। लेकिन जब आप उसको ड्रॉ करोगे, उसको स्टडी करोगे, तो उसको ड्रॉ करने का तरीका क्या होगा? या तो ऐसे ड्रॉ करके बताओगे, ऐसे स्टार जैसा एक डायग्राम बना दोगे, या फिर क्या करोगे, एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करोगे और लाइट बोर्ड के परपेंडिकुलर आ रही होगी तो वर्टिकल प्लेन में भी उसको एज्यूम किया जाएगा और हॉरिजॉन्टल प्लेन में भी एज्यूम करेंगे। तो ये भी अनपोलराइज्ड लाइट को ही रिप्रेजेंट करने का तरीका है। और हो सकता है कि लाइट इस बोर्ड वाले प्लेन में जा रही हो इधर, तो फिर उसको कैसे ड्रॉ करोगे? तो ये जैसे मैंने एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करी, एक हॉरिजॉन्टल, एक वर्टिकल लाइन, एक हॉरिजॉन्टल, ये तो बोर्ड आपकी तरफ लाइट आ रही है तब ये डायग्राम बनेगा। अब जैसे एक बार पेन दो, अगर लाइट इस डायरेक्शन में जा रही है तब ये डायग्राम कैसे बनाना है? तो ये देखो आपकी तरफ अगर लाइट आएगी तब तो हम इसको ऐसे ड्रॉ कर रहे हैं, एक वर्टिकल लाइन है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, है ना। तो एक वर्टिकल कंपोनेंट, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऐसे ड्रॉ किया, ऐसे आ रही है लाइट, ठीक है। लेकिन अगर इधर जा रही होगी तो ऐसे दिखाना पड़ेगा ऐसे। तो इसमें वर्टिकल लाइन तो दिखेगी लेकिन हॉरिजॉन्टल लाइन आपको नहीं दिखेगी। सामने से देखोगे तो ये एक सिर्फ इसका हेड दिखेगा जो कि एक डॉट के जैसा होगा। तो फिर इसको अगर मैं ड्रॉ करूंगा, लाइट को इधर जाते हुए दिखाऊंगा ऐसे, तो मैं क्या करूंगा, वर्टिकल लाइन तो मैं ड्रॉ करूंगा, ये वर्टिकल एरो तो ड्रॉ करना ही है, साथ में जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है उसको दिखाने के लिए क्या करेंगे, डॉट का सिंबल बना देंगे। भाई आपकी तरफ आएगी लाइट तब तो आप ऐसे दिखाओगे उसको, ये तो बनेगा डायग्राम। देखो ये बनाया मैंने ऐसे, तो ये वर्टिकल प्लेन में और हॉरिजॉन्टल प्लेन में, लेकिन ऐसे जाते हुए दिखाओगे तो वर्टिकल प्लेन और हॉरिजॉन्टल की जगह आपको डॉट बनाना है। तो ये रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है, है ना। ये क्या चीज़ है, सिर्फ डायग्राम बनाने का तरीका है। बाकी आप समझ गए ना लाइट कैसे एमिट हो रही है। लाइट ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस में, ऑल पॉसिबल प्लेन्स में एमिट हो रही है लाइट के सोर्स से, तो इसी को हम बोलते हैं अनपोलराइज्ड लाइट। अच्छा, पोलराइज्ड लाइट कैसी होगी फिर, अगर उसको ड्रॉ करके बताना हो तो, जैसे मान लो कि लाइट बोर्ड के इस बोर्ड वाले प्लेन में, ये तो सब अनपोलराइज्ड लाइट को रिप्रेजेंट करने के तरीके हैं। कौन सी लाइट है ये, अनपोलराइज्ड। अगर पोलराइज्ड लाइट को रिप्रेजेंट करना है तो उसको ऐसे दिखाएंगे, जैसे मान लो इस डायरेक्शन में लाइट जा रही है और वो पोलराइज है और सिर्फ वर्टिकल प्लेन में है, ऐसे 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 जा रही है, तो आप क्या करोगे उसके लिए, वर्टिकल प्लेन में है तो वर्टिकल डायरेक्शन में एरो के सिंबल बना दोगे। इसमें डॉट का सिंबल नहीं बनाना है, लेकिन ध्यान रखना है एक ही बनाना है, या तो एरो का सिंबल होगा या डॉट का सिंबल होगा प्लेन पोलराइज्ड लाइट के अंदर। तो ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट है जो कि इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है और ये वर्टिकल प्लेन में है, ऐसे ऐसे जा रही होगी। अगर मान लो कि इसी डायरेक्शन में लाइट ट्रेवल कर रही है लेकिन हॉरिजॉन्टल प्लेन में है, ऐसे ऐसे जा रही है वेव, तब क्या करोगे, तब सिर्फ डॉट का सिंबल बना दो। तो ये भी किसका एग्जाम्पल है, ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट का ही एग्जाम्पल है। या तो, या तो डॉट का सिंबल बनाना है या एरो का सिंबल बनाना है। और अगर आपकी तरफ आ रही है लाइट और सिर्फ वर्टिकल प्लेन में आ रही है तब कैसे ड्रॉ करोगे, तब ऐसे ड्रॉ कर दोगे।
आपकी तरफ आ रही है ना, तो ये डॉट का सिंबल ये शो कर रहा है कि बोर्ड के परपेंडिकुलर आउटवर्ड आ रही है लाइट, और कौन से प्लेन में है, वर्टिकल प्लेन में। तो ये डायग्राम किसका है, ये प्लेन पोलराइज्ड का है, आपकी तरफ आ रही है, और हॉरिजॉन्टल प्लेन में ही आ रही है, तो ऐसे बना दो, ठीक है। ये डॉट वैसे कंफ्यूज ही करेगा, इसलिए इसको मैं हटा ही देता हूँ, ठीक है। ये वाला डायग्राम, तो ये है वर्टिकल प्लेन में आपकी तरफ आ रही है और ये हॉरिजॉन्टल प्लेन में आपकी तरफ आ रही है। एक प्लेन में अगर आ रही है तो ये डायग्राम बनते हैं। ये सब किसके लिए है, ये पोलराइज्ड लाइट को रिप्रेजेंट करने के लिए है। अब इनको डायग्राम की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना तो आ गया, लेकिन ये किया कैसे जाएगा, तो इसके लिए एक क्रिस्टल होता है, नॉर्मल, अ, मतलब एक क्रिस्टल होता है जो कि ग्लास के जैसा दिखता है, इसको बोलते हैं टर्मेलिन क्रिस्टल। उस क्रिस्टल के अंदर जो एटम्स की लेयर्स होती हैं उनके बीच में एक पतला सा गैप होता है। जो एटम्स की लेयर, जैसे विंडो होती है ना, पुराने ज़माने वाली विंडो अगर आपने देखी हो तो एक एग्जांपल से देखो, इस टाइप की विंडो आपने देखी होगी पुराने मकानों में, ये ऐसे सरिये लगे होते हैं इसके अंदर, देखिए कि ये देखो, ये जो विंडो है इसके अंदर ये सरिये लगे हुए हैं। तो इस टाइप की जो विंडो है इसमें ये देखो बार्स लगे हैं और बीच में पतला सा गैप है। इसी तरीके से ये जो टर्मेलिन क्रिस्टल या एक और चीज़ होती है जिसको रोसेल सॉल्ट बोलते हैं, ये ग्लास के जैसे मटेरियल होते हैं, जैसे ट्रांसपेरेंट ग्लास होता है ना, उसके जैसे मटेरियल होते हैं। इनके अंदर एटम्स इस तरीके से क्रिस्टल के अंदर इस तरीके से अरेंज होते हैं कि इनके लेयर्स के बीच में पतला सा गैप होता है, जैसे विंडो होती है ना वैसे। अब मान लो कि, अब एक एग्जांपल से समझना इसको कि किस तरीके से लाइट को पोलराइज करेगा ये। यहाँ पे मान लो कि मैंने एक रस्सी ली और उस रस्सी को कोई भी दो सरिये उनके बीच में से ऐसे निकाल के यहाँ पे बांध दिया। अब यहाँ पे मैं इसमें वेव्स क्रिएट कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, वेव्स क्रिएट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, ठीक है, और ये मैंने रस्सी को पकड़ रखा है और मैं क्या करूँगा, इसके अंदर वेव्स क्रिएट करूँगा। कैसे वेव्स क्रिएट करनी है, तो कोई भी डायरेक्शन, रैंडमली हर डायरेक्शन में आप वेव्स क्रिएट करोगे। पहले आप वर्टिकल डायरेक्शन में ऐसे वेव क्रिएट करोगे, क्या वो इसमें से पास हो जाएगी? भाई ये ऐसे तो लगे हैं सर, ये ऐसे वर्टिकल लगे हैं, आराम से पास हो जाएगी दो सरियों के बीच में जो गैप है उसमें से। फिर आपने क्या किया, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वेव्स क्रिएट करी। अब की बार कौन सी डायरेक्शन में वेव्स क्रिएट कर रहे हो, हॉरिजॉन्टल, ऐसे। क्या ये पास हो पाएगी इसमें? ये यहाँ पे टकरा के खत्म हो जाएगी, पास ही नहीं होगी। और कोई डायरेक्शन में अगर आप ऐसे ऐसे इस रस्सी को आप वाइब्रेट करोगे तो वो वाली वेव भी इसमें से पास नहीं होगी। इसमें सिर्फ एक ही वेव पास हो पाएगी जो वर्टिकल डायरेक्शन में होगी, बाकी सबको क्या कर देगी, ब्लॉक कर देगी। तो यहाँ पे आप अलग-अलग डायरेक्शन में जितनी भी डायरेक्शन पॉसिबल है, ऐसे फिर ऐसे करके भी आप वेव्स क्रिएट कर रहे हो, मतलब जितनी भी डायरेक्शन पॉसिबल है हर डायरेक्शन में आप वेव्स क्रिएट करना चाह रहे हो, लेकिन इसमें से सिर्फ एक ही टाइप की वेव्स पास होंगी जो कि इन बार्स के पैरेलल प्लेन में होगी।
ठीक है, तो इस तरीके का काम करेगा। जो लाइट होती है वो कैसी होती है, अनपोलराइज्ड होती है, ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस में, ऑल पॉसिबल प्लेन में वो एमिट होती है किसी भी लाइट के सोर्स से। अगर इसके सामने ऐसी कोई विंडो लगी हो और उसमें से सिर्फ वर्टिकल प्लेन में ही अगर लाइट पास हो पाए, सोचो आप, तो लाइट क्या हो जाएगी, प्लेन पोलराइज्ड हो जाएगी ना। इस तरीके से डायग्राम बनाया उस तरीके से, बात समझ में आई क्या? तो लाइट को पोलराइज करने का एक तरीका क्या है, आप ये क्रिस्टल यूज करो जिनको हम क्या बोलते हैं, रोसेल सॉल्ट या टर्मेलिन क्रिस्टल। और ये क्रिस्टल क्या करेंगे, इनके एटम्स के बीच में, ऐसी लेयर्स के बीच में पतली पतली एक विंडो होती है एक तरह से, ऐसा ऐसा थोड़ा गैप रहेगा और उसमें से जब लाइट पास होगी, अनपोलराइज्ड लाइट उसमें से पास होगी, तो सिर्फ एक ही प्लेन में वो उसमें से निकल पाएगी, बाकी सब प्लेन में वो एब्जॉर्ब हो जाएगी। तो एक ही प्लेन में अगर वो निकलेगी तो हम बोल सकते हैं कि वो लाइट क्या हो गई, प्लेन पोलराइज्ड हो गई। तो लाइट को पोलराइज करने का ये एक तरीका है, सबसे सिंपल तरीका यही है। इसके अलावा भी तरीके होते हैं, लेकिन ये सबसे सिंपल तरीका है लाइट को पोलराइज करने का। क्या करना है, क्रिस्टल यूज करना है, उसमें से लाइट को पास करवाना है, अपने आप ही वो प्लेन पोलराइज होके बाहर निकलेगी, एक प्लेन में ही होगी वो। ठीक है, ये जो टर्मलिन क्रिस्टल है इसके लिए कुछ टर्म्स हैं जो आपको ध्यान रखनी है। जैसे जो टर्मलिन क्रिस्टल, टर्मलिन क्रिस्टल की मैं बात कर रहा था, मान लो कि ये मैंने उसका एक टुकड़ा लिया, ग्लास के जैसा होता है ये, तो इसकी एक पतली सी हमने शीट ले ली, जो टर्मलिन क्रिस्टल उसकी एक पतली सी शीट ली, ये ले ली, और इसमें जो पास एक्सिस है इसकी वो मान लो ये है। पास एक्सिस का मतलब होता है जिस एक्सिस के पैरेलल वाले लाइट के वाइब्रेशंस इसमें से पास हो जाएंगे, वो होती है पास एक्सिस। तो ये वाली जो लाइन है, देखो ये वर्टिकल जो लाइन मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, इसके पैरेलल जो वाइब्रेशन होंगे ना इसमें से पास हो जाएंगे, तो ये है पास एक्सिस। अब इधर से अनपोलराइज्ड लाइट इसके ऊपर डालेंगे, अनपोलराइज्ड लाइट इस तरीके से ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस में होगी, तो जब ये इसके ऊपर इंसिडेंट होगी तो सिर्फ वर्टिकल प्लेन में ही इसमें से लाइट बाहर निकल पाएगी, तो लाइट क्या हो जाएगी, प्लेन पोलराइज्ड। तो ये जो प्लेन है जिसमें वाइब्रेशन बाहर निकल रहे हैं, इसको हम बोलते हैं प्लेन ऑफ वाइब्रेशन। क्या नाम है इसका, प्लेन ऑफ वाइब्रेशन। देखो ये जो वर्टिकल प्लेन है जिसमें वाइब्रेशन बाहर निकल रहे हैं, वर्टिकल प्लेन जिसमें से, जिसमें वाइब्रेशन बाहर निकल रहे हैं, इसको हम बोलेंगे प्लेन ऑफ वाइब्रेशन। क्या बोलेंगे इसको, प्लेन ऑफ वाइब्रेशन। और इसके परपेंडिकुलर, ये जो प्लेन ऑफ वाइब्रेशन है इसके परपेंडिकुलर वो प्लेन जिसमें जो वाइब्रेशंस होंगे या जो वेव्स होंगी वो इसमें से बाहर नहीं निकल पाएंगी। ऐसे हॉरिजॉन्टल प्लेन में जो वेव्स हैं वो थोड़ी बाहर निकलेंगी इसमें। तो ये जो हॉरिजॉन्टल प्लेन है इसका भी एक नाम होता है, इसको हम बोलते हैं प्लेन ऑफ polarization. क्या बोलते हैं इसको, प्लेन ऑफ polarization. बात समझ में आ रही है क्या? ठीक है। तो अनपोलराइज्ड लाइट जब इस टर्मलिन क्रिस्टल के ऊपर इंसिडेंट होगी, ऐसे वर्टिकली रखा इसके सामने, अनपोलराइज्ड लाइट के सामने, तो ये तो इसकी पास एक्सिस होगी वर्टिकल, है ना। एक्सिस ऑफ polarization भी आप इसको बोल सकते हो, पास एक्सिस को, क्योंकि इसके पैरेलल वाले वाइब्रेशन इसमें से पास होंगे। तो ये वाला जो प्लेन है जिसमें वाइब्रेशन आपको मिल रहे हैं, इसको तो बोल दिया प्लेन ऑफ वाइब्रेशन, और इसके परपेंडिकुलर वो प्लेन जिसमें वाइब्रेशन नहीं मिलेंगे उसको बोलेंगे प्लेन ऑफ polarization. ये इनके नाम है, तो कोई अगर ये बीच में आ जाए ना कहीं नाम, तो आपको समझ जाना है कि इसका मीनिंग क्या है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं हम। देखो तो मैं जो एक्सपेरिमेंटल सेटअप आपको बता रहा था कि किस तरीके से हम ये पता करेंगे कि लाइट पोलराइज्ड है या नहीं है, ये कैसे पता लगाते हैं। अब इसको थोड़ा इमेजिन करना आप। ये देखो टर्मलिन क्रिस्टल यहाँ पे दिखाया हुआ है, इसको पोलराइजर भी बोलते हैं। जो टर्मलिन क्रिस्टल की शीट होती है ना, उसका दूसरा नाम क्या है, पोलराइजर, क्योंकि ये लाइट को पोलराइज करने का काम करेगा, इसलिए इसको पोलराइजर बोल दिया। ठीक है जी, यहाँ पे एक लाइट का सोर्स रखा है जो कौन सी लाइट एमिट करेगा, अनपोलराइज्ड। कोई भी लाइट का सोर्स हो वो हमेशा अनपोलराइज्ड लाइट ही एमिट करेगा, ऐसा कोई लाइट का सोर्स नहीं होता जो पोलराइज्ड लाइट को एमिट करे। तो ये कौन सी वाली लाइट को एमिट कर रहा होगा, अनपोलराइज्ड को, है ना। ये जो अनपोलराइज्ड लाइट है जब इस पोलराइजर के ऊपर या टर्मलिन क्रिस्टल के ऊपर इंसिडेंट होगी तो क्या होगा, ये जो वर्टिकल प्लेन है, देखो वर्टिकल यहाँ पे एक विंडो जैसी बन रही है ना, तो इस वर्टिकल प्लेन में जो वाइब्रेशन है वो वो तो इसमें से बाहर निकल गए, और ये देखो हॉरिजॉन्टल वाले वाइब्रेशन क्या हो गए, ब्लॉक हो गए। दो कंपोनेंट हमने एज्यूम कर रखे हैं, एक तो वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल। तो कौन से वाले कंपोनेंट इसमें से पास होंगे, बोलो? वर्टिकल वाले कंपोनेंट इसमें से पास हो जाएँगे, हॉरिजॉन्टल वाले कंपोनेंट ब्लॉक हो जाएँगे। तो यहाँ पे कौन सी लाइट मिलेगी, ये लाइट है प्लेन पोलराइज्ड। कौन सी लाइट है ये, प्लेन पोलराइज्ड। तो अनपोलराइज्ड लाइट को प्लेन पोलराइज्ड लाइट में कन्वर्ट कर लिया। अब हमको ये पता करना है कि लाइट, ये जो लाइट हमको मिल रही है ये पोलराइज्ड है या नहीं है, क्योंकि इस टाइप की लाइट वेव्स तो आपको दिखती नहीं है, आपको तो लाइट मतलब चमक दिखती है, तो आपको कैसे पता चलेगा कि लाइट पोलराइज हुई या नहीं हुई। भाई कोई लाइट का बल्ब लगा रखा है, उससे लाइट आ रही है आपकी तरफ, तो देख के थोड़ी पता चलता है कि ये पोलराइज्ड है या अनपोलराइज्ड, ये नहीं पता चलेगा। तो इसके लिए हम ये टर्मलिन क्रिस्टल लेंगे यानी पोलराइजर लेंगे, इसको रखेंगे सामने, तो आप क्या देखोगे कि इसने 50% कंपोनेंट इसका ब्लॉक कर दिया। ये जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट था ना 50%, इसको खा गया ये। तो कितना परसेंट इंटेंसिटी आपको मिली, 50%। यानी अगर अनपोलराइज्ड लाइट की इंटेंसिटी आई नोट है तो यहाँ पे कितनी मिलेगी, आई नोट बाई टू। तो आपको इंटेंसिटी तो कम नजर आएगी, आपको लगेगा कि लाइट, जैसे एक लाइट का बल्ब लगा रखा है उधर, सीधा उसको देखोगे तो ज़्यादा इंटेंसिटी दिखेगी लाइट की, ज़्यादा चमक दिखेगी, और ये टर्मलिन क्रिस्टल बीच में लेके ऐसे फिर इसमें से देखोगे तो आपको इंटेंसिटी कम दिखेगी। तो ये तो भाई लाइट एब्जॉर्ब होने से भी हो सकता है, ये इससे ये कंफर्म नहीं होता कि लाइट पोलराइज हो गई। हो सकता है इस मटेरियल ने लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया हो और अभी भी ये अनपोलराइज्ड लाइट को ही एमिट कर रहा हो। लाइट की इंटेंसिटी हाफ होना इस चीज़ का प्रूफ थोड़ी है कि लाइट पोलराइज्ड हो गई। मान लो आपके पास एक ग्लास की शीट है नॉर्मल और वो थोड़ा सा ब्लैकिश है, तो ब्लैक कलर क्या करता है, लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो वो जो नॉर्मल ग्लास की शीट है जो कि ब्लैक कलर की सी है, वो लाइट की आधी इंटेंसिटी को एब्जॉर्ब कर लेगी। तो क्या उसने लाइट को पोलराइज कर दिया क्या? नहीं। तो इंटेंसिटी हाफ होना क्या इस चीज़ का इंडिकेशन है कि लाइट पोलराइज हो गई? नहीं, इससे हम आइडिया नहीं लगा सकते। तो हमें कुछ और करना पड़ेगा। क्या करेंगे, हम यहाँ से देख रहे हैं इस लाइट को, है ना, टर्मलिन क्रिस्टल के थ्रू देख रहे हैं। हम इस टर्मलिन क्रिस्टल को ऐसे रोटेट करके देखेंगे। अब रोटेट करने से क्या होगा उसको समझना। अगर आप इसको वर्टिकल रखते हो तो इसमें से वर्टिकल कंपोनेंट पास हो जाता है और हॉरिजॉन्टल ब्लॉक हो जाता है, है ना, 50% पास होता है, 50% ब्लॉक हो जाता है। अगर इस टर्मलिन क्रिस्टल को ऐसे हॉरिजॉन्टल कर दिया जाए, सोचना एक बार, इस टर्मलिन क्रिस्टल को क्या कर दिया जाए, हॉरिजॉन्टल, तो क्या होगा, हॉरिजॉन्टल वाला कंपोनेंट पास होगा, वर्टिकल वाला ब्लॉक हो जाएगा। अगेन कितना परसेंट मिलेगा आपको, 50%। अच्छा, इसको अगर बीच में ऐसे टेढ़ा कर दिया तो, तो कितना परसेंट मिलेगा, तो भी 50%। क्यों? क्योंकि ये कंपोनेंट आप ही तो कर रहे हो, ये अन, ये जो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल ये आपने ही तो दिखाया है। अगर आपने टर्मिनल क्रिस्टल को ऐसे टेढ़ा कर दिया और इसकी पास एक्सिस ऐसे है, सोचो एक बार, आपने जब इसको वर्टिकल रखा था तो आपने बोला कि एक वर्टिकल कंपोनेंट एक हॉरिजॉन्टल है, ये बोला। जब इसको टेढ़ा कर दिया तो कोई जरूरी थोड़ी आप वर्टिकल हॉरिजॉन्टल एज्यूम करो, आप इसको ऐसे एज्यूम करो। अब ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि आप कंपोनेंट किस डायरेक्शन में करोगे। एक कंपोनेंट ऐसे कर लिया, एक ऐसे कर लिया, दो कंपोनेंट करने हैं ना एक दूसरे के परपेंडिकुलर। जब आपने टर्मिनल क्रिस्टल को, टर्मिनल क्रिस्टल को ऐसे रखा था तो आपने जो कंपोनेंट किए वो कैसे किए, एक तो वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल, ऐसे किए ना। ये करने वाला कौन, कंपोनेंट कौन कर रहा है, आप ही तो कर रहे हो, अपने हिसाब से कर रहे हो, इस टर्मिनल क्रिस्टल के हिसाब से। आपने क्या किया, आप टर्मिनल क्रिस्टल को घुमा दिया, तो जो अनपोलराइज्ड लाइट आ रही है उसके दो कंपोनेंट, एक तो इधर कर लो, एक उसके परपेंडिकुलर इधर कर लो, क्या दिक्कत है उसमें? आपको तो दो कंपोनेंट लेने हैं जो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने चाहिए। पहले ऐसे किए थे, अब ऐसे कर लो, उसमें दिक्कत क्या है? वे टुकड़े अपन ही तो कर रहे हैं। ये लो, ये अनपोलराइज्ड लाइट, तो कोई जरूरी है कि इसके वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल ही कंपोनेंट किए जाए? मैं तो ऐसा करूंगा, एक तो इधर करूंगा और एक इधर करूंगा, इन, इसका भी इधर ले लूंगा कंपोनेंट, इसका भी इधर ले लूंगा, तो ये भी तो कर सकते हैं। तो जब आप इस टर्मलिन क्रिस्टल को घुमा दोगे, मतलब इसको आपने घुमा के टेढ़ा कर दिया, तब भी आपको 50% लाइट मिलेगी, क्योंकि जिस डायरेक्शन में आप इसको घुमाओगे ना उस डायरेक्शन के पैरेलल वाला 50% कंपोनेंट मिलेगा और उसके परपेंडिकुलर वाला 50% कंपोनेंट ब्लॉक होगा। तो अगर आप इस टर्मलिन क्रिस्टल को रोटेट करते हो, घुमाते हो, क्या करते हो, इसको ऐसे रोटेट करते हो, इसको ऐसे घुमा देते हो, तो क्या इंटेंसिटी में वेरिएशन नजर आएगा आपको?
नहीं, क्योंकि जब आपने वर्टिकल रखा तब भी 50% लाइट मिली, ऐसे हॉरिजॉन्टल कर दिया तब भी 50% लाइट है, बीच में रखा तब भी 50% लाइट है। तो जब इसको घुमा रहे हो और इंटेंसिटी में कोई वेरिएशन आपको नजर नहीं आ रहा, इसका मतलब इस टर्मलिन क्रिस्टल के दूसरी साइड में कौन सी लाइट है? अनपोलराइज्ड है। अगर इसके दूसरी साइड में अनपोलराइज्ड लाइट होगी तभी ये होगा कि इसको घुमाने से इंटेंसिटी में आपको चेंज नजर नहीं आएगा। अब मान लो कि लाइट पोलराइज हो चुकी है, अब सेकंड कंडीशन देखना, लाइट को पोलराइज कर लिया आपने, अब क्या करना है, अब मैं इसके सामने एक और पोलरॉइड रखूंगा, एक और ऐसा ही एक पोलरॉइड रखेंगे, ठीक है। तो ये मैंने एक और इसमें शीट आगे लगा दी, ये लो जी, इसकी पास एक्सिस अभी वर्टिकल है सपोज करो, ठीक है। इस तरीके से ये पोलरॉइड की एक शीट इसके सामने रखी। अब सोच के बताओ कि जो वाइब्रेशन इस पहले वाली शीट में से पास हो गए, क्या वो इसमें से भी पास हो जाएंगे? दोनों विंडो एकदम आमने सामने एकदम पैरेलल है। यहाँ पे इसकी इंटेंसिटी आई नोट है, इसकी कितनी होती है? आई नोट बाई टू। अब ये वर्टिकल प्लेन में ही आ रही है लाइट वेव्स और ये भी वर्टिकल रखा हुआ है, तो इससे कितनी इंटेंसिटी पास होगी? आई नोट बाई टू। ना ना, अब फिफ्टी परसेंट नहीं होगा, मत कर देना, क्योंकि ये वर्टिकल प्लेन में ही तो है, तो अब क्यों खाएगा ये लाइट? भाई ये तो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दो कंपोनेंट तो, तो हॉरिजॉन्टल को एब्जॉर्ब कर लिया था इसने, इसमें तो वर्टिकल प्लेन में ही आ रही है और ये वर्टिकल प्लेन में ही है, तो क्यों खाएगा लाइट को? पूरी की पूरी लाइट इसमें से पास हो जाएगी। तो अभी अगर मैं इधर से देखूं तो मुझे इंटेंसिटी कितनी नजर आएगी? आई नॉट बाई टू, मतलब इंटेंसिटी जितनी भी है वो नजर आएगी। अब मैं इसको रोटेट कर रहा हूँ, जैसे जैसे मैं इसको घुमाऊंगा, आप सोचो ये लाइट आ रही है वर्टिकल प्लेन में और आप इसको रोटेट करते जा रहे हो, तो जैसे जैसे आप इसको घुमाओगे घुमाओगे इंटेंसिटी कटती जाएगी, मतलब इंटेंसिटी कम होती जाएगी, क्योंकि ये जो वर्टिकल प्लेन में आने वाली लाइट वेव्स है ये उनको काटता जाएगा, और जब ये पूरा ऐसे हॉरिजॉन्टल हो जाएगा तो इंटेंसिटी जीरो मिलेगी। रीज़न, क्योंकि पूरी की पूरी लाइट को खा जाएगा ये, क्योंकि ये आ रही है वर्टिकल प्लेन में और ये कर दिया अपन ने हॉरिजॉन्टल प्लेन में, तो ये पूरी लाइट एब्जॉर्ब कर लेगा, यानी इंटेंसिटी जीरो मिलेगी। अब की बार बताओ कि जब आपने इसको घुमाया, जब आपने इस टर्मलिन क्रिस्टल को ऐसे रोटेट किया, तो क्या इंटेंसिटी में वेरिएशन आ रहा था? पहले वाले केस में जब आपने इसको घुमाया था तो क्या इंटेंसिटी में वेरिएशन आया था इधर से देखने पे? नहीं। तो आप कौन सी लाइट को देख रहे थे? अनपोलराइज्ड। लेकिन जब आप पोलरॉइड को घुमा रहे हो और इंटेंसिटी में वेरिएशन आ रहा है, इसका मतलब आप कौन सी वाले लाइट को देख रहे हो? ये कौन सी लाइट होती है यहाँ पे? पोलराइज्ड है ना, प्लेन पोलराइज्ड बोल सकते हो आप, क्योंकि एक प्लेन में होती है इसलिए इसको प्लेन पोलराइज्ड बोलते हैं। बाकी सिंपल पोलराइज्ड बोलोगे तब भी यही मतलब है। अच्छा, अगर मैं आपको पूछूं कि अगर आपको ये पता करना है कि लाइट पोलराइज, कोई भी लाइट आपकी तरफ आ रही है वो पोलराइज्ड है या अनपोलराइज्ड, तो उसके लिए कितने पोलरॉइड की आपको ज़रूरत है चेक करने के लिए? चेक करने के लिए दो या एक?
एक की ज़रूरत है भाई। पहला तो पोलराइज कर रहा था, चेक करना तो एक से ही अपन को। भाई आपकी तरफ लाइट आ रही है, आप एक पोलराइड लोगे फिर उसको घुमाओगे, तो उसको घुमाने से अगर इंटेंसिटी में वेरिएशन नहीं आ रहा, इसका मतलब वो लाइट कैसी है, अनपोलराइज्ड है। और अगर इंटेंसिटी में वेरिएशन आ रहा है तो इसका मतलब वो लाइट कैसी है, पोलराइज्ड है। एक की तो ज़रूरत है, वो तो लाइट को पोलराइज करने के लिए यूज़ किया है, चेक करने के लिए एक की ज़रूरत है, है कि नहीं है? समझ में आया अच्छे से? चलो फिर आगे, इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। इंटेंसिटी ऑफ पोलराइज्ड लाइट। तो जैसे वो जो, अ, दो अपन ने पोलराइजर लिए थे, एक पोलराइजर सपोज करो ये है, ये इसकी पास एक्सिस है, और इधर हमने अनपोलराइज्ड लाइट को लिया हुआ है। हम एक ग्राफ बनाएँगे कि ये जो अनपोलराइज्ड लाइट है जब इस पोलराइड से पास होगी, ये पी वन नाम, पी वन नाम का कोई पोलराइजर है, इससे जब ये पास होगी और इसके सामने एक दूसरा पोलराइजर रख देंगे, ये दूसरा पोलराइजर है, ये इसकी पास एक्सिस है, इसका नाम पी टू रख दो, ये पी वन है, ये पी टू है। तो आपको क्या करना है, इस दूसरे वाले पोलराइड को घुमाना है और इधर से देखना है कि इंटेंसिटी में कितना वेरिएशन नजर आएगा। एक को ऐसे रखा, दूसरे को भी ऐसे रखा, फिर एक को तो ऐसे रखेंगे, इधर से अनपोलराइज्ड लाइट इसके ऊपर गिरेगी, इधर से प्लेन पोलराइज होके बाहर निकलेगी। ये क्या करेगा, इसको ऐसे घुमाने पे इंटेंसिटी को कम करेगा। तो आपको वो ड्रॉ करके बताना है ग्राफ में कि इंटेंसिटी कैसे कम हो रही है। तो आपने देखा कि जब इन दोनों की पास एक्सिस एक दूसरे के पैरेलल होती है, क्या होती है, इन दोनों की पास एक्सिस एक दूसरे के पैरेलल होती है इस तरीके से, इनके बीच में एंगल कितना होता है, जीरो डिग्री। ये ऐसे है, ये भी ऐसे है, तो एंगल कितना, जीरो डिग्री। उस कंडीशन में जीरो डिग्री एंगल पे इंटेंसिटी क्या मिलेगी, मैक्सिमम मिलेगी आपको इधर से, कितनी, आई नोट बाई टू। इससे ज़्यादा नहीं मिल सकती, आई नोट बाई टू ही मिलेगी, क्योंकि अनपोलराइज्ड लाइट की इंटेंसिटी अगर आई नोट है तो ये हाफ तो एब्जॉर्ब यहाँ पे कर ही लेगा। तो जब इससे ये लाइट पास होगी तो ये पूरी की पूरी भी अगर पास होगी तो आई नोट बाई टू ही मिलेगी आपको। समझ में आया ना? तो यहाँ पे ये है। आ, अच्छा, ये जो लाइट इसमें से पास हो रही है, आप चाहो तो इसको टू आई नोट बोल सकते हो, तो उससे क्या है थोड़ा सा सिंपल हो जाएगा। ये इसका हाफ करोगे तो कितना हो जाएगा, इसको आई नोट बोल देंगे, तो इससे क्या है कि थोड़ा सा सिंपल रहेगा ये समझने में, ठीक है। तो इधर से two I naught intensity incident करी अनपोलराइज्ड लाइट की, तो आई नोट इसमें से पास हो गई और आई नोट ही इसमें से पास हो गई। तो ये मैं आई नोट यहाँ पे ड्रॉ करके बता रहा हूँ। मैक्सिमम इंटेंसिटी को मैंने आई नोट बोल दिया, जो भी इसमें से पास हो पा रही है। अब क्या करना है, अब इसको रोटेट करना है, तो इसको घुमाते जाएँगे घुमाते जाएँगे, और जैसे जैसे ये रोटेट होगी, जैसे जैसे ये घूमेगी, ये जो एंगल, ये जो पोलराइजर इसको घुमाओगे तो इन दोनों पास एक्सिस के बीच में जो एंगल है, ये पहले वाला एज इट इज है और दूसरा आप घुमाते जा रहे हो, तो ये जो एंगल बनेगा दोनों की पास एक्सिस के बीच में, ये चेंज होता जाएगा। एक ऐसे रखा हुआ है, दूसरा भी ऐसे रखा था, लेकिन दूसरे को ऐसे घुमा रहे हो, तो एंगल उनके बीच में क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। जब ये 90 डिग्री हो जाएगा एंगल, इसको घुमा के आप हॉरिजॉन्टल कर दोगे तो इंटेंसिटी कितनी मिलेगी, जीरो। यानी एंगल जब 90 डिग्री होगा तो इंटेंसिटी घट के क्या हो जाएगी, जीरो। इधर भी उल्टा घुमा दो चाहे इसको, एक ही बात है, तो 90 डिग्री इधर घुमा दो चाहे, ये लो, पहले 90 घुमाया फिर और 90 घुमा दिया तो एकदम उल्टा हो गया। अब ये उल्टा हो या सुल्टा हो, बात तो एक ही है, बात समझ में आई क्या? ये ऐसे रखा है, दूसरा भी ऐसे रखा है, तो पास एक्सिस पैरेलल, इसको घुमा के 90 किया और उसको घुमा के और 180 डिग्री कर दिया, तो अब इसमें, इसमें पहले वाले में कोई फर्क नहीं है, दोनों की पास एक्सिस अगेन पैरेलल हो गई। तो 180 डिग्री पे भी आपको क्या मिलेगी, जैसे 0 डिग्री एंगल पे मैक्सिमम इंटेंसिटी, वैसे ही यहाँ पे भी मैक्सिमम इंटेंसिटी। फिर 270 कर दोगे तो वापस 90 डिग्री एंगल पे आ जाएंगे एक दूसरे से, तो इंटेंसिटी घट के 0। तो ऐसे इधर बना दो, समझ में आया कि इस तरीके से आपको ये बनाना है। अच्छा ये ज़्यादा ऊंचा चला गया, ज़्यादा ऊंचा नहीं बनाना है, ये लेवल सेम रहना चाहिए ऐसा। तो इस टाइप का सा डायग्राम बनाना है। हाँ ये लिखने में मिस्टेक, प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये तो लिखने में गड़बड़ हुई, ठीक है, समझ में आया कि ये लो वाई एक्सिस पे हमने क्या लिया है, इंटेंसिटी, और एक्स एक्सिस पे क्या लिया है, angle between path axis of polarizer 1 and 2, ठीक।